बिहार के प्रेटवर्क के सोचल मीडिया प्रेटफॉर्म पर आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आदर शिसिंग बहुशर्चित चारा घोटाले के मामले में बिहार के पूर्व मुखमंत्री पूर्व रेल मंत्री और साथी साथ राजद सुप्रीमो लालू परसाद यादो की जमानत याच्का पर सुनवाई एक बार फिर से टल गई है माना जा रहा था कि अगर इस मामले में लालू परसाद यादो को जमानत मिल जाती है तो वो जेल से बाहर हो जाएंगे और इसकी उमीद राजद के कारकरता नेता आज यानि शुक्रवार के दिन से लगा कर बैठे थे लेकिन लालू परसाद यादो के वकीलों की तरब से कुछ और समय मांगा गया जिस पर सुनवाई करते हुए कोट ने अगले छे हफ्तों के लिए सुनवाई टाल दी है आज आप लोग 15 दिन का टाइम ले रहां ना तो मतलब कि यह बेल प्ली आज तो अब नहीं हो रहा है नहीं सुनवाई आज यह नहीं हो पाईगा जानवरी में कभी मान के चला है अब मतलब देख लेते हैं तो चुट्टी हो जाएगा 23-22 तारीक से एक्समस के बाद ही होग दोरंडा जो की राची में स्थित है कोशागार के मामले में लालू प्रसाद यादो की सुनवाई निचली अदालत में चल रही है यह जो मामला है यह दुमका कोशागार से जुड़ा हुआ है जिसमें लालू प्रसाद यादो सजा काट रहे हैं और इस वक्त जारखन के रा शकर्स नहीं निकल पाया इस बार ये माना जा रहा था कि लालू प्रसाद यादो जेल से बाहर आ जाएंगे इस से ठीक पहले CBI की तरफ से एक अपील की गई थी कोट में जिसमें ये कहा गया था कि लालू प्रसाद यादो जेल में रहने के दौरान जेल के नियमों का उलंगन कर रहे हैं फोन से बातचीत कर रहे हैं और साथी साथ बिना जेल प्रशाशन को जानकारी दिये लोगों से मिल भी रहे हैं आको बता दे कि स्वास्थ कारणों की वज़े से लालू प्रसाद यादो को रिम्स अस्पताल जो की राची में इस्थित है वहाँ पर रखा गया है हाला की आधिकारिक तोर पर वो जेल में बंद हैं लेकिन कुछ दिनों पहले ही रिम्स अस्पताल में कोरोना के बढ़ते मरीजों को देखते हुए उन्हें रिम्स अस्पताल के डारेक्टर के बंगले में शिफ्ट किया गया था जिसमें बिहार चुनाओ के दौरान उन पर आरोप था कि उन्होंने फोन से कई लोगों से बातचीत की जिसका एक आडियो भी वारेल हुआ था जिसमें वो बिहार के बीजेपी के एक विधाय सरकार है इसकी वज़े से लालू परसाद यादो को जेल के नियमों से छूट दी जा रही है और जेल के नियमों का उल्लंगन करवाया जा रहा है आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें कमेंट करें शेयर करें शुक्रिया